So hey guys welcome back to a brand new video. अब से गाइस कुछ दिन पहले ना मैंने यहाँ पर ant esports का G W one eighty Corsa racing wheel का रिव्यू किया था और आज हमारे पास आता है रिसेंटली लॉन्च ant esports का ही G W one seventy steering wheel. तो आज करते हैं हम इसका रिव्यू। एंड भाई ये जो steering wheel है गाइस यहाँ पर ना बजट फ्रेंडली होने वाला है, जिसका बजट यहाँ पर ना सात हज़ार आठ हज़ार नहीं है एक steering wheel को बाय करने के लिए ना भाई, मतलब उनके लिए बेस्ट है। मतलब हर घर में steering wheel होने वाला है जिस प्राइसिंग पे भाई आपको ये steering wheel मिलता है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। My name is Kashish and you watching Techno Cash. अगर आपका भी इंटरेस्ट है ऐसे पीसी पेरिफेरल्स में, पीसी बिल्ड्स में, तो ज़्यादा कुछ नहीं करना, नीचे दी सब्सक्राइब के बटन को आपने अभी के अभी करना है प्रेस, और हाँ also press the bell icon. और भाई साथ ही साथ ना यहाँ पर हमारी वीडियो का जो लाइक है मैं गाइस वो है 300 लाइक्स का, तो अभी के अभी भाई लाइक बटन को प्रेस करके हमारा लाइक एम आप कंप्लीट करा दो। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइस अब ये रहा ant esports का G W one seventy racing wheel. अब भाई इसको निकालते हैं बॉक्स से बाहर, मतलब करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। और गाइस यहाँ अनबॉक्सिंग करते ही हमें कुछ डॉक्यूमेंटेशन मिलती है जो कि गाइस यहाँ पर निकलती है एक मतलब वारंटी क्लेम कार्ड, यहाँ पर यूजर मैनुअल एंड साथ में भाई यहाँ पर ना एक ड्राइव मिलती है। उसका क्या ही काम है आज के टाइम में यार, साइड करो इन सबको। वहीं गाइस मिलता है हमें यहाँ पैक्ड हमारा steering wheel इस वाले बॉक्स के अंदर से, एंड साथ में गाइस यहाँ निकल के आते हैं हमारे पैडल, जिससे गाइस यहाँ पर रेस ब्रेक होने वाली है हमारे इस वाले steering wheel की। और गाइज यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं मिलता इस बॉक्स के अंदर, हाँ लेकिन steering wheel के नीचे आपको प्री इंस्टॉल्ड वैक्यूम्स मिल जाते हैं, जिससे ये आपके टेबल के ऊपर ना मतलब माउंट होने वाला है। तो अभी क्या चलते हैं वीडियो में आगे और बताता हूं आपको। ओके, अब गाइस जिस प्राइसिंग में ये आता है वही बात आती है इसकी बिल्ड क्वालिटी की, क्या बिल्ड क्वालिटी आपको ये ऑफर करता है। तो गाइस यहाँ पर ना जो हमारा steering wheel है गाइस वो पूरा का पूरा हमें मिलता है प्लास्टिक में ही, लेकिन गाइस यहाँ व्हील के ऊपर ना हमें मिल जाती है भाई कुछ रबर टेक्सचर यहाँ पर, जो कि काफ़ी बढ़िया इन्हेंस करती है इसकी लुक्स को, जो यहाँ पर लुक्स काफ़ी इन्हेंस करती है इस वाले व्हील की। गाइस वहीं बात करूँ मैं पैडल्स की, गाइस पैडल्स भी आपको पूरे के पूरे यहाँ प्लास्टिक में ही मिलते हैं। लेकिन अब प्लास्टिक कैसा है भाई, देखो बजट को देखते हुए यहाँ पर ना भाई मैं बोलूँगा एक डिसेंट मटेरियल यहाँ पर यूज़ करा गया है इस वाले steering wheel के लिए, because मैं ऑलरेडी यहाँ पर इसका एक हायर वर्जन यूज़ कर चुका हूँ, उसके कंपैरेटिवली यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि एक डिसेंट ही मटेरियल यहाँ पर यूज़ करा गया है बजट को देखते हुए यहाँ पर। वेल, अब भाई लुक्स की बात करूँ तो गाइस यहाँ पर ना लुक्स आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। थोड़ा सा मैं कहूँगा यहाँ पर थोड़ा सा लगता है कि भाई टॉय कार के अंदर वाला स्टीयरिंग है, लेकिन हाँ फिर भी काफ़ी बढ़िया आपको लुक्स यहाँ पर प्रोवाइड करता है ये वाला, मतलब racing wheel, पैडल्स कॉम्पैक्ट है, छोटे हैं, ठीक है। लेकिन हाँ यहाँ प्राइसिंग को देखते हुए मतलब बढ़िया है। मैं कहूँगा लुक्स भी डिसेंट सी ऑफर हो जाती है आपको। एंड इतनी प्राइसिंग में बच्चे की जान लेनी है क्या आपने? <laughs> वेल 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 अब जिस प्राइसिंग पे भाई ये आता है ना भाई, उसमें आपको कंपेटेबिलिटी ऑप्शन क्या मिल जाते हैं भाई, P S three, P S four, I think ये पी एस फाइव पे वर्क करेगा भाई। और गाइस यहाँ पर मिलता है आपको एंड्रॉइड भाई, PC, Xbox one, Nintendo भाई, स्मार्ट एंड्रॉइड टीवी, मतलब क्या रह गया भाई, जहां पर भी यूएसबी लगती है ना टाइप ए भाई, वहां वहां ये सपोर्ट चलने वाला है भाई। बहुत ज़्यादा ही आपको कंपेटेबिलिटी मिल जाती है हर एक डिवाइस के साथ इसकी। वहीं गाइस बात करूं मैं इसकी कनेक्टिविटी की, तो गाइस यहाँ पर ना हमें हमारे मतलब racing wheel के साथ ना एक यूएसबी टाइप ए की केबल मिलती है, जो आपके पीसी में, आपके एंड्रॉयड टीवी में, या फिर कह लो आप आपके एंड्रॉयड फ़ोन में या PS3 में, PS4 में, उसके थ्रू गाइज यहाँ पर ये चल जाएगी। यहाँ पर टू मीटर के आसपास की आपको केबल मिल जाती है, जो कि एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी में देखने को मिल जाती है। वहीं गाइस बात करूँ मैं पैडल्स, तो गाइस पैडल्स के साथ भी आपको कनेक्टिविटी मिलती है, केबल जो इसके बैक साइड ही लग जाएगी आपके steering wheel के। एंड गाइस फ्रंट साइड में ना आपको एक यूएसबी पोर्ट मिलता है, जहां पर गाइस आप Nintendo विंटेंडो के लिए या एंड्रॉइड के लिए गाइस आप वहां से ही कनेक्ट कर सकते हो केबल को अटैच कर कर। वेल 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 अब गाइस यहाँ पर ना मुझे कुछ फीचर इसके अंदर दिखा एक्स्ट्रा गाइस, वो था इस स्टीयरिंग के बैक साइड ना आपको यहाँ पर आपके चैनल्स मिलते हैं वन टू थ्री फोर। गाइस जहां तक मैं उनको समझ पाया ना भाई, वो आपके जो भी सिस्टम में आप यूज करते हो ना, वहां पर जो प्रोफाइल में आपकी गेम चल रही है, मतलब सेंसिटिविटी, लाइक आप टीवी में खेलते हो तो वहां पर गाइस आपकी चैनल वन पर आपका जो steering wheel अलाइन हो जाएगा। एंड गाइस वहीं आप अपने कंप्यूटर से मतलब अपने पीसी से अलाइन करते हो, अटैच करते हो गाइस, वहां पर वाइब्रेशन भी होती है गेम में, तो गाइस वहीं पर ना आपका चैनल टू अलाइन हो जाएगा आपके steering wheel के साथ, ऑन बोर्ड ही एक तरह से कनेक्टिविटी आपको मिल जाएगी। जहां तक मुझे समझ आया भाई ये वाला फीचर जो इसके बैक साइड से ना आपको एक रैंकिंग मिलती है, channel one, channel two, channel three, channel four. इस फीचर को मैं यहाँ तक ही समझ पाया जहां तक मुझे ये चीज़ समझ आई। अब टेस्टिंग की बात आती है तो मैंने इसे एंड्रॉइड टीवी पे भी प्ले करा है इसको, एंड गाइज यहाँ पर ना मैंने पीसी में भी प्ले करा है। तो अभी टेस्टिंग की साइड भाई हम चलते हैं। सो है गाइस, पहले तो गाइस मैंने इसको यहाँ पर अपने पीसी सेटअप पे भी माउंट कर लिया। गाइस बात करूँ मैं इसके कुछ कंट्रोल्स की ना यहाँ पर, तो आपको गाइस स्टीयरिंग के ऊपर ही ना बहुत सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं गाइस। जैसे ant esports का जो बटन है वो प्रेस होता है गाइस, यहाँ पे L three, eleven S L, R three, twelve S R, L two भाई आर टू, गाइज यहाँ पर X Y, Y X, B A, A B, guys R one, guys यहाँ पर आपको शेयर का ऑप्शन मिलता है कि यहाँ पर गाइज आपको होम का ऑप्शन, गाइज यहाँ पर बटन्स आपके लिए बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं स्टीयरिंग के ऊपर, जिससे गाइज आपका ना की कीबोर्ड या माउस का यूज़ तो ना आपको यहाँ पर ज़ीरो ही हो जाता है गाइज। यहाँ पर मुझे ये एडवांटेज मिला इस वाले एक बजट steering wheel के अंदर। अब गाइज यहाँ बात आती है भाई साथ में गाइज इसको आपके यहाँ पैडल्स भी मिलते हैं बैक साइड, जैसे आप अपने मतलब गियर शिफ्ट भी कर सकते हो गाइज। यहाँ पर अप एंड डाउन बड़े ईजिली आपके यहाँ पर गियर की शिफ्टिंग भी होने वाली है इनके साथ, अगर आप यहाँ पर मैनुअल अपने गियर्स को रखते हो ऑटोमेटिक के जगह। तो गाइज हाँ, यहाँ पर गाइज आपको बटन वाइज फीचर बहुत ज़्यादा मिलते हैं। एंड यहाँ बात आती है अब फोर्जा में गाइस कैसा परफॉर्म करता है ये 170 डिग्री वाला स्टीयरिंग, जो कि एक बजट स्टीयरिंग है भाई, यहाँ पर वो फोर्जा में कैसा परफॉर्म करता है गाइस। यहाँ पर ऑल सेट हो चुका है, चलते हैं यहाँ कंप्यूटर स्क्रीन पर। सो गाइस ये रही अपनी जीप, फोर्जा यहाँ पर चल चुकी है। तो आप पकड़ते हैं, रखते हैं, एक्सेलरेशन देते हैं, अपने स्टीयरिंग पर रखते हैं हाथ हम। और गाइस यहाँ हम चल पड़े अपनी गाड़ी के साथ में फुल मजे में। ए भाई भाई, ओ नाइस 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 भाई, देखो रिस्पॉन्स तो अच्छा है स्टीयरिंग का, मतलब इतना तो दिखा मुझे एकदम टर्न लेते ही रिस्पॉन्स काफ़ी बढ़िया है भाई। वो बात लगे कि 170 ही है, लेकिन भाई बजट को देखते हुए यहाँ पर ना भाई वाइब्रेशंस भी यहाँ मुझे देखने को मिल रही है भाई, मज़ेदार। ये सही लगा भाई, I like it, मुझे सही लगा भाई। यहाँ वाइब्रेशंस भी हैं इसके अंदर। एंड ये एक और जंप हम फिर से लेते हैं यहाँ पर। एंड और गाइज यहाँ पर ऑफ रोड से हम आ चुके हैं ऑन रोड। तो भाई यहाँ पर हमारी कार भी चेंज हो चुकी है। तो भाई एक्सपीरियंस तो खतरनाक है मेरा अब तक का। एंड कंट्रोल में है गाड़ी भाई, जहां तक आप देख रहे हो ना कंट्रोल में ही है, don't worry. And भाई मुझे इसके अंदर वाइब्रेशंस भी मिल रही हैं, तो it means भाई जिस प्राइसिंग पे है उसमें वाइब्रेशन भी आपको मिलती है गाड़ी के अंदर, स्टीयरिंग के अंदर आपके। जब आपकी गाड़ी डर्ट वगैरह में जाती है तो भाई इससे ऊपर और क्या ही मतलब चाहिए हमें इतने कम प्राइसिंग में भी। सो, मुझे बढ़िया लगा भाई। और गाइज यहाँ पर हम पैडल का यूज़ करते हैं अभी के गाइज पैडल पे यहाँ पर ना भाई हमारा कैमरा एंगल सेट हो रखे हैं, तो वो देखो यहाँ पर हम मूव कर सकते हैं पैडल्स के थ्रू। हम यहाँ पर अपने गियर सिस्टम भी भाई कर सकते हैं प्रॉपरली सेट, कि जिससे हमारे गियर शिफ्ट होंगे up and down and all. ये देखिए गाइज क्या एक्सपीरियंस है भाई, मज़ेदार, मतलब बढ़िया है भाई। जिस प्राइसिंग पे ये आता है ना भाई उस हिसाब से तो मुझे बहुत बढ़िया लगा इसकी परफॉर्मेंस के हिसाब से। स्टीयरिंग भाई बढ़िया है यार, मुझे पैडल्स इसके अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं, एक्सेलरेशन देते ही गाड़ी आगे बढ़ रही है अपनी। अभी तो मजे ले रहा हूँ थोड़े से भाई मैं साथ साथ बात करते करते, मतलब इतना कंसंट्रेशन भी नहीं बनता ना। हाँ तो गाइज मुझे तो भाई प्राइसिंग के हिसाब से फोर्जा में भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है भाई ये स्टीयरिंग। ओके ओके अब बॉयज यहाँ पर ना भाई ये वाला स्टीयरिंग जो ant esports का GW170 है ना भाई, ये सपोर्ट करता है एंड्रॉयड टीवी को। तो भाई किस बात की देर थी, मैंने कनेक्ट करा इसको अपने टीवी के साथ और यहाँ पर भाई मैंने डाउनलोड कर लिया गेम बीच बग्गी रेसिंग। अब वो हम प्ले करने वाले हैं, रेस करने वाले हैं स्टीयरिंग के साथ में। सो गाइज अब यहाँ पर देख सकते हो आप स्टार्ट हो गई है यहाँ पर गेम। ओ हो अब तक तो भाई मैंने कोई टर्न नहीं लिया है, अब चलेगा पता। तो भाई हाँ सही, अब तक तो मुझे सही लगा। अरे बढ़िया है भाई, देखो तुम्हारा भाई नंबर टू पे चल रहा है। क्वाइट इंप्रेसिव भाई, मुझे बढ़िया लगा अब तक का। हालांकि ये 170 डिग्री ही रोटेट होता है, लेकिन उसके हिसाब से भाई बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है। एंड भाई यहाँ जहां मैंने माउंट करा हुआ है, मुझे भाई अब तक तो पूरा फिक्स मिल रहा है, ऐसा नहीं कि सिर्फ वैक्यूम से ये हिल रहा है, बड़े मजे से चल रहा है भाई, बहुत मजे से चल रहा है ये अब तक तो। अब मैं फर्स्ट आऊंगा कि नहीं आऊंगा मुझे <laughs> नहीं पता, लेकिन भाई अब तक की परफॉर्मेंस तो मुझे इसकी सही लगी। ओ ओ ओ ओ कुछ कंट्रोल उल्टे सीधे हो गए। ओ, भाई सेकंड ही आऊंगा लग रहा है मुझे। भाई मेरी इस इस गेम के साथ भी मेरे को मेरी परफॉर्मेंस इस स्टीयरिंग की बढ़िया लगी यहाँ पर।
ओके, भाई मेरा एक्सपीरियंस देखो, ए मैं परफॉर्मेंस की बात करूं एज सच मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं मिली भाई। steering wheel बहुत बढ़िया से यहाँ चल रहा था, मेरी फैमिली ने भी भाई यहाँ पर एंजॉय करा मज़े से गेमिंग करते हुए steering wheel के साथ में। हाँ, अब दो तीन चीज़ें जो मैं बताने वाला हूँ आपको। पहला गाइज इसकी प्राइसिंग गाइज अमेजोन पे ही आपको मिल जाएगा ये फोर थाउजेंड से लेके फोर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास। बाकी कार्ड वार्ड में और भी अच्छा डिस्काउंट मिलने वाला है आपको। लास्ट टाइम गाइज ये फोर्टी फाइव का था, लेकिन फोर के आसपास ये मिल जाएगा आपको ईजिली। अब बात आती है किनके लिए है भाई ये वाला steering wheel मल्टीपर्पस है भाई। आपके घर में बच्चे हैं छोटे, वो भी ये यूज़ कर सकते हैं। आपका बजट ज़्यादा नहीं है खुद का कि आप एक सात हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार के आसपास का steering wheel लो, अपने सेटअप में ऐड करो, तो भाई आप इसको भी ऐड कर सकते हो। भाई मेरे लिए अनएक्सपेक्टेड क्या था, एक चार हज़ार पाँच हज़ार के बीच के एक steering wheel में ना आपको गेम खेलते हुए वाइब्रेशंस भी फील होती है भाई, जो मेरे लिए पर्सनली अनएक्सपेक्टेड थी। तो हाँ भाई प्राइसिंग भले ही कम है लेकिन परफॉर्मेंस आपको बहुत अच्छी देता है ये। हालांकि 170 डिग्री वाला steering wheel है, लेकिन हाँ आपकी गेम से अच्छे से अलाइन हो जाता है एंड बजट फ्रेंडली होने वाला है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से इसको बाय कर सकते हो भाई, अगर आप इंटरेस्टेड हो उसको बाय करने में। अमेजोन में मिल जाएगा बड़े आराम से। बाकी मैं आता रहूँगा, ऐसे वीडियो बनाता रहूँगा, आपको मिलता रहूँगा। अभी के लिए गाइज मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी ऐसी ही वीडियो में, और तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ guys, always give your best.